আৰু ইতিমধ্যে অসমত উপস্থিত হৈছেহি priyanka gandhi. Congress নেত্ৰী প্ৰিয়ংকা গান্ধীয়ে ধুবুৰীত ৰকিবুল হুছেইনৰ হৈ প্ৰচাৰ চলাইছে। জয় আই অসম ধ্বনিৰে তেওঁ ভাষণ আৰম্ভ কৰিছে।
चाहे असम में चाहे पूरे देश में एक ऐसी राजनीति चल रही है जो जनता के लिए नहीं चल रही है। असम के अपने मुख्यमंत्री को देखिए और उनकी तुलना बाकी मुख्यमंत्रियों से कीजिए जो कांग्रेस के प्रदेशों में कांग्रेस की सरकारें चला रहे हैं। आप रेवंत रेड्डी से पूछेंगे कि रेवंत जी तेलंगाना में आप क्या कर रहे हैं, तो वो आपको सारे काम गिनाएंगे। वो कहेंगे कि जो कांग्रेस पार्टी ने गारंटी दी थी चुनाव से पहले, उनको पूरे करने का काम, पूरा करने का काम कर रहा हूं। अगर आप आज कर्नाटका के सीएम से पूछेंगे कि आप क्या कर रहे हैं, तो कर्नाटका के सीएम आपको बताएंगे कि जो कांग्रेस ने गारंटी चुनाव से पहले दी उनको पूरा करने का काम कर रहे हैं। इसी तरह से जहां जहां कांग्रेस की सरकार है, आप वहां के सीएम्स को देखिए और आपको पता चलेगा कि सेवा में सेवा के लिए समर्पित हैं। लेकिन यहां असम में माफियाओं का राज चल रहा है। भू माफिया, सुपारी माफिया, बालू माफिया, कोयले का माफिया, हर तरफ देखें तो वसूली और माफिया चल रही है। यहां पे सरकार जितने स्कैम करती है, चाहे वो किसान का संपदा स्कैम हो या पीपीई किट पे स्कैम हो या फ्लाईओवर का स्कैम हो, चाहे गाय की तस्करी जो खुलेआम हो रही है और कोई रोक नहीं रहा है, ये सारी चीजें चल रही हैं आपके प्रदेश में, लेकिन विकास का काम नहीं हो रहा है, आपका काम नहीं हो रहा है। यहां के सीएम के खिलाफ बड़े बड़े आरोप थे जब वो कांग्रेस पार्टी में थे, तब उनके खिलाफ एक बड़ा आरोप था। जैसे ही वो बीजेपी में शामिल हुए वो सारे आरोप गायब हो गए। बीजेपी ने एक वॉशिंग मशीन बनाई है जिसके अंदर जिसको डालो पहले वो भ्रष्ट कहते हैं, जो भ्रष्ट होता है दूसरी पार्टियों से लाके अपनी वॉशिंग मशीन में डाल के साफ कर देते हैं। तो ये सबसे पहले इन्होंने आपके ही सीएम के साथ किया।
और ये मिसाल बन गया पूरे देश के लिए कि एक तरफ ये कहते हैं कि भ्रष्टाचार हो रहा है और दूसरी तरफ जो भ्रष्ट है उसको अपनी पार्टी में ले लेते हैं और सारे आरोप सारे के सब थम जाते हैं, ठंडे बस्ते में डाले जाते हैं। यहाँ पे जो सरकार है उसका ध्यान आप पे नहीं है, अपने बिजनेस पे है। कहाँ से बिजनेस होगा, कहाँ से कमाई आएगी, कहाँ पे कौन सी माफिया चल रही है, उसके साथ साठगांठ करना, यही इस सरकार का काम हो गया है। लेकिन इस बीच आप मुझे बताइए मेरे भाइयों, आपकी कितनी बड़ी बड़ी समस्याएं हैं। आज आप सब यहाँ पे बैठे हैं, मेरे नौजवान साथी यहाँ पे हैं, बताइए कितनों के पास रोजगार है? ऐसे हाथ उठा के बताइए, रोजगार मिला है? नहीं मिला है। किसी को, एक जने को तो मिला होगा, किसी को रोजगार नहीं मिला? बहनें, किसी को रोजगार नहीं मिला है, क्योंकि सरकार का पूरा ध्यान अपने स्वार्थ पे है। मंत्रियों का, सीएम का, सबका अपने ही स्वार्थ पे है। हम कैसे कमाएंगे, जनता कैसे कमाएगी, जनता के क्या संघर्ष हैं, कोई इन पर ध्यान नहीं दे रहा है। आज बेरोजगारी इतनी ज्यादा बढ़ गई है, 45 सालों में सबसे ज्यादा बेरोजगारी आज हमारे देश में है। आपको मालूम है 70 करोड़ लोग बेरोजगार हैं, 70 करोड़, 30 लाख खाली पद पड़े हैं, 30 लाख खाली पद केंद्र सरकार में पड़े हुए हैं इतने सालों से, उनको भरा नहीं गया है। जिससे बात करो बेरोजगार है। आप सबने मेहनत से पढ़ाया लिखाया, बहुत मेहनत की, कोई खेती करता है, कोई मजदूरी करता है, कोई जॉब करता है, किसी के पास छोटी दुकान है। आप सब क्या चाहते हैं अपने बच्चों के लिए? आप उनको बड़ा बड़ा करके उनके भविष्य को बनाना चाहते हैं, है कि नहीं? पढ़ाते लिखाते किस लिए हैं? पूरी हिम्मत डालते हैं आप कमाई में, ताकि बच्चे बड़े होकर अपनी लाइफ बना पाए, अपनी जिंदगी बना पाए और उनका भविष्य अच्छा हो। लेकिन आज चाहे जितना भी काम आप करें, चाहे परिवार में आप काम कर रहे हैं, महिलाएं चाय के बगान में काम कर रही हैं, पुरुष मजदूरी कर रहे हैं, किसी का कहीं पे जॉब लगा हुआ है, फिर भी कमाई पूरी नहीं हो रही है। ये सच है कि नहीं? फिर भी जब आपको दुकान जाना पड़ता है कुछ खरीदने के लिए तो घबराहट होती है।
जब कोई बीमार पड़ता है तो पूरे परिवार पे संकट आ जाता है कि कैसे हम कैसे इलाज कराएंगे। सही बात है कि नहीं? सही बात है ना। कुछ टूट जाता है घर में, बारिश आती है, पानी आ रहा है, उसको ठीक करना है, अब कहते हैं कोई बात नहीं, बाद में कर लेंगे, अभी पैसे नहीं है। बच्चों की फीस भरनी पड़ती है, बच्चों के लिए वर्दी खरीदनी पड़ती है, मुश्किलें भरी पड़ी हैं। मिट्टी का तेल, सब्जी, पेट्रोल, डीजल सब महंगा हो गया है। जो खेती करता है वो खेती में कमा नहीं पा रहा है। MSP तो मिलती ही नहीं है आपको। और खेती में जितने भी सामान आप इस्तेमाल कर रहे हो आज सब पे GST लगा लगा के उनको महंगा कर दिया है। बाढ़ आती है, बारिश आती है, बाढ़ में आपको कोई मदद नहीं मिलती, आपकी जमीनें चली जाती हैं पानी के नीचे, मुआवजा नहीं मिलता है समय पे, कोई पूछने वाला नहीं है। ना आपकी असम की भाजपा की सरकार पूछ रही है और ना मोदी जी की केंद्र की सरकार। आपके यहाँ भाजपा के कार्यकर्ता आते हैं, कहते हैं फॉर्म भरो, मेरी बहनों को कहते हैं फॉर्म भरो नहीं तो वोट दो, नहीं तो 1200 रुपए नहीं मिलेंगे। कहते हैं ना, आए हैं ना फॉर्म भरने। आप अगली बार आएंगे ना आपके घर तो आप उनसे पूछिए 1200 रुपए से आज क्या मिलता है? एक सिलेंडर भी नहीं मिलता है। समझे आप? आपको 1200 रुपए देने की बात कर रहे हैं, आज आपको 1200 रुपए में उन्होंने ये स्थिति बना दी है आपकी कि आपको एक सिलेंडर नहीं मिलेगा, कुछ नहीं खरीद पाओगे उस 1200 रुपए में। फिर भी आपके घर आके आपको धमकाते हैं, कहते हैं वोट दो, फॉर्म भरो, नहीं तो 1200 रुपए नहीं मिलेंगे। आपको मालूम है कि कांग्रेस पार्टी की गारंटी है, कांग्रेस पार्टी की गारंटी है कि मेरी बहनें जो परिवार में सबसे बड़ी महिला है उसको 8,500 रुपए हर महीने, साल में 1 लाख रुपए आपको मिलेंगे। क्योंकि बोझ आप उठाती हो। मैं महिला हूं, मैं समझती हूं, महिला चाहे बड़े घर की हो चाहे छोटी घर की हो, चाहे गरीब हो चाहे बहुत रईस हो, महिला हमेशा समाज का बोझ भी उठाती है और समाज की परवरिश भी करती है। नई पीढ़ी को तैयार करने वाली मेरी बहन मेरी महिला है, सबसे ज्यादा मेहनत करने वाली महिला है। काम पे जाती है, खेती में जाती है, नौकरी करती है, मजदूरी करती है, तो घर आकर घर आकर बच्चों को देखती है, घर आकर खाना पकाती है, घर आकर सबकी देखभाल करती है। जब तक आप सब सो जाते नहीं हो, जब तक पूरा परिवार चैन से नहीं सोता, तब तक मेरी बहनें नहीं सोती हैं। और इस सरकार में उनके लिए कुछ नहीं है, सिर्फ ऊपरी बातें। मोदी जी कहते हैं हमने महिलाओं के लिए आरक्षण कर दिए। कौन से आरक्षण? 10 सालों के लिए वो आरक्षण सच्चाई ही नहीं होंगे। लेकिन उन्होंने हर जगह इवेंट बनाए, बड़े बड़े मंचों पर गए, उनको माला पहनाया गया, कहा गया कि महिलाओं के लिए वो कर रहे हैं।
মোৰ এটা।
কৰিব লাগে, ভাৰতবৰ্ষতো প্ৰযোজ্য কৰিব লাগে। আৰু ইয়াৰ পিছতে হৈচৈ লাগিল। ইয়াৰ পিছতে বিজেপিয়ে কংগ্ৰেছক থকা সৰকা কৰা পৰিলক্ষিত হ'ল। বিজেপিয়ে ক'লে কংগ্ৰেছে লুণ্ঠন চলাব জীৱিত কালতো এজন ব্যক্তিৰ আৰু তেওঁৰ মৃত্যুৰ পিছতো তেওঁক এৰি নিদিয়ে, তেওঁৰ যি সম্পত্তি সেই সম্পত্তিৰ সিংহভাগ চৰকাৰে লৈ যাব আৰু তেওঁৰ সম্পত্তিৰ 100% ভাগ তেওঁৰ সন্তানে পোৱাৰ পৰা বঞ্চিত হ'ব বা সন্তানে পোৱাত বাধাৰ সৃষ্টি কৰিব কংগ্ৰেছে। এনেধৰণৰ অভিযোগ বিজেপিৰ পৰা আহিল। এতিয়া বহুকেইটা প্ৰাসংগিক প্ৰশ্ন। ইনহেৰিটেন্স টেক্স কি? মাৰ্কিন যুক্তৰাষ্ট্ৰত উত্তৰাধিকাৰ সূত্ৰে পোৱা সম্পত্তিৰ ওপৰত যি কৰ নিৰ্ধাৰণ কৰা হয়, গোটেই প্ৰক্ৰিয়াটো কেনেদৰে পৰিচালিত হয় মাৰ্কিন যুক্তৰাষ্ট্ৰত, কিমান শতাংশ কৰ নিৰ্ধাৰণ কৰা হয়, সীমা বান্ধি দিয়া হয়নে নহয়, এনেবোৰ প্ৰশ্ন আজিৰ তাৰিখত প্ৰাসংগিক। আৰু আনটো প্ৰশ্ন হৈছে, ভাৰতবৰ্ষত এজন মৃত ব্যক্তিৰ সম্পত্তিৰ ওপৰত কৰ লোৱাৰ ব্যৱস্থা আছিলে নে নাই? প্ৰথমতে আমেৰিকাৰ প্ৰসংগটো উল্লেখ কৰোঁ। আমেৰিকাত ইনহেৰিটেন্স টেক্স আছে, কিন্তু গোটেই মাৰ্কিন যুক্তৰাষ্ট্ৰত বা ফেডাৰেলি সেই ধৰণে কৰ সংগ্ৰহ কৰা নহয়, কেন্দ্ৰীয়ভাৱে সেই ধৰণে কৰ সংগ্ৰহ কৰা নহয়। মাৰ্কিন যুক্তৰাষ্ট্ৰৰ 5খন ৰাজ্যত, ভাৰতীয় ভাষাত ৰাজ্য বুলিয়ে ক'ব লাগিব, 5খন প্ৰভিন্সত বা 5খন ষ্টেটত সেই ধৰণে কৰ সংগ্ৰহ কৰা হয়। অৰ্থাৎ এজন ব্যক্তিৰ মৃত্যুৰ পাছত উত্তৰাধিকাৰ সূত্ৰে যিসকলে তেওঁৰ সম্পত্তিৰ ভাগ পাব, তেওঁৰ সন্তানো হ'ব পাৰে, তেওঁৰ ভাতৃও হ'ব পাৰে, ভগ্নীও হ'ব পাৰে বা আন যিকোনো ব্যক্তি হ'ব পাৰে, সেই যি ভাগ পাব, ভাগৰ ওপৰত কৰ নিৰ্ধাৰণ কৰা হয়। বিভিন্ন পৰ্যায়ত বিভিন্ন স্লেব আছে, সেই স্লেব অনুসৰি কৰ নিৰ্ধাৰণ কৰা হয় আৰু সেইটোকে মাৰ্কিন যুক্তৰাষ্ট্ৰত ইনহেৰিটেন্স টেক্স বুলি কোৱা হয়। যি ছখন ৰাজ্যৰ কথা ক'লো, সেই ছখন ৰাজ্যৰ দুখন অন্যতম ৰাজ্য হৈছে পেনচিলভেনিয়া আৰু নিউ জাৰ্চি। পেনচিলভেনিয়া আৰু নিউ জাৰ্চিত ইনহেৰিটেন্স টেক্স প্ৰযোজ্য। সমান্তৰালকৈ লোৱা আৰু আন দুখন ৰাজ্যত, আন দুখন প্ৰভিন্সত সেই টেক্স প্ৰযোজ্য।
ये लोग कुछ नहीं बोले, मोदी जी कुछ नहीं बोले, बल्कि इन्होंने अपराधियों को बचाने का काम करवाया। जहां जहां अपराधी थे सबको बचाया, उनकी रक्षा की गई।
सरकार से, लेकिन महिला की सुरक्षा के बारे में ये लोग बात करते हैं। ये लोग आकर आपको कहते हैं कि हम महिलाओं की सुरक्षा करेंगे। किस मुंह से करेंगे बहनें, किस मुंह से? हाथरस में नहीं की, उन्नाव में नहीं की, मणिपुर में एक जवान की बीवी को निर्वस्त्र करके सबके सामने चलाया गया। सबने वो वीडियो देखा कि नहीं? सबने देखा। मोदी जी ने देखा होगा ना, अमित शाह जी ने देखा होगा ना, तो चुप कैसे हो गए? बचाने नहीं आए, कोई कार्रवाई नहीं हुई, आंख मूंद दी, मुंह इस तरफ फेर लिया। पूरा देश देख रहा था, महिला को बचाने नहीं आए। जहां जहां अपराध हो रहा है वो अपराध होने दे रहे हैं। ओलंपिक की हमारी मेडलिस्ट थी, जब मेडल जीत के आई मोदी जी के घर गई, मोदी जी ने बुलाया उनको, उनको चाय पिलाई, उनके साथ फोटो खिंचाई। सारी मीडिया में ने लिखा, देखो मोदी जी के काल में इंडिया मेडल लेके आ रही है ओलंपिक से। जब वही महिला सड़क पे उतरी, जब उसी महिला ने कहा कि मेरे साथ गलत हुआ है, मेरे साथ गलत हुआ है मोदी जी, मेरी मदद कर दीजिए, जो आपकी पार्टी में नेता है उसने किया है, तो मोदी जी ने एक लफ्ज नहीं कहा। वो बच्ची बैठी रही सड़क पे। मैं उस बच्ची से भी मिली, मैंने उससे बात की, उसने कहा मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे न्याय चाहिए दीदी। लेकिन मोदी जी ने न्याय नहीं दिया, अपने घर से नहीं निकले। वही हालत जो महिलाओं की है, वही हालत किसानों की। किसानों ने आंदोलन किया, मोदी जी अपने घर से नहीं निकले। 600 किसान शहीद हुए, मोदी जी ने एक लफ्ज नहीं बोला, मिले तक नहीं कि उनकी सुनवाई हो जाए, कि वो जो काले कानून किसानों को खत्म करने वाले कानून थे उनको ये हटाएं। आज चाय के बगानों में आप मजदूरी करते हैं। मैं पिछली बार चुनाव में आई थी, मेरे ख्याल से 2 साल गुजर गए होंगे। उस समय से समस्या थी कि आपका जो वेतन है वो बढ़ाया ही नहीं गया। मैं चाय के बगान में गई, महिलाओं से मिली, उन्होंने मुझे अपनी समस्याएं बताई, बताया कि कैसे पूरे दिन काम करती हैं, कभी कभी टॉयलेट भी नहीं होता उनके लिए, दूर होता है, उनको जाना पड़ता है चल के, और इतना कम वेतन मिल रहा था। उस समय उनकी मांग थी कि हमारा वेतन बढ़ाया जाए। 2 साल गुजर गए, आप भाजपा की सरकार लाए, आपके मुख्यमंत्री चाय के बगानों को हड़पवाते हैं, चाय के बगानों में अलग-अलग बिजनेस कराना शुरू कर दिए हैं, लेकिन जो चाय के बगान में मजदूरी करते हैं उनका वेतन उन्होंने नहीं बढ़ाया। तो आप सोचिए, कांग्रेस में हमने कहा है कि हर रोज की मजदूरी 400 रुपए तक हम बढ़ाएंगे और ये हमारी गारंटी है। यहां आपकी मांग है कि कोच राजवंशी समुदाय जो है उसको एसटी स्टेटस मिले। कब से आपकी पुरानी मांग है, इस मांग का हम पूरा समर्थन करते हैं। आपने सुना होगा राहुल जी कहते हैं कि जाति जनगणना कराएंगे। जाति जनगणना का मतलब है कि ये गिनती होगी कि किस समुदाय में, किस जाति में कितने लोग हैं, ताकि सही से भागीदारी पूरी देश में हो पाए। और सिर्फ जाति के आधार पर नहीं, लेकिन अमीरी गरीबी के आधार पर भी, ताकि हम जान जाएं कि भाई यहाँ ये समस्या है, ये जाति है, ये धर्म के लोग हैं, जहाँ पे कुछ अलग सी समस्या है और इसको पूरा करने के लिए हम क्या करें, या इनकी पूरी भागीदारी नहीं हो रही है। तो ये सब चीजों को समझने के लिए ये जाति जनगणना कराएंगे। लेकिन इसमें एक महत्वपूर्ण बात यह है कि आज जो रिजर्वेशन पे 50% का कैप है वो हटाया जाएगा। इसीलिए जो कांग्रेस पार्टी की नीतियां हैं उनको आपको अच्छी तरह से समझने की जरूरत है। देखिए, जहां जहां हमारी सरकारें चल रही हैं वहां आपकी भलाई के लिए चल रही हैं।